काफ़ी ज्ञानी आत्माएँ आपको यूट्यूब में मिल जाएँगी ये बताने वाली कि इसको प्योर यूज़ करने से कोई नुकसान नहीं होता है, बल्कि फ़ायदा ही होगा आपको, ठीक है। पहली चीज़ तो मतलब इसको प्योर डाल दोगे तो कोई नुकसान नहीं होने वाला है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा। क्यों? कूलेंट प्योर डलेगा तो गाड़ी अपनी एकदम मस्त ठंडी चलती रहेगी, इंजन कभी हमारा गर्म ही नहीं होगा। तो वो ज्ञानी आत्माओं से दूर रहना है, पहली चीज़ तो। जो दूसरे तरह के लोग हैं वो आपको अभी भी कमेंट बॉक्स में हो सकता है मिल जाएँगे। अब जब मैं वीडियो डाल रहा हूँ नीचे कमेंट बॉक्स में आपको मिल जाएँगे कि मैंने यूज़ किया, मेरे को तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, मेरी गाड़ी में तो कोई नुकसान नहीं हुआ। मैं सर हर बार रिपीट करता हूँ कि जिस दिन आपकी गाड़ी में नुकसान होगा उस दिन वो आदमी आपको पेमेंट करने नहीं आएगा, ठीक है। उस आदमी ने कभी आपको पेमेंट देने के लिए वो नहीं बोलेगा कि हाँ मैंने तुमको बोला था तो ठीक है मैं तुमको पैसे दे देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, वो कभी नहीं आएंगे। मेरी वीडियोस पे भी कुछ लोगों के कमेंट आए थे, फ़ैन बेल्ट के बारे में बताया था कि फ़ैन बेल्ट क्यों चेंज करनी चाहिए और कितने टाइम पे चेंज करनी कर लेनी चाहिए, क्या परेशानी होती है। वो साहब बोल रहे हैं कि डेढ़ लाख किलोमीटर उनकी गाड़ी चल चुकी है, उन्होंने फ़ैन बेल्ट चेंज नहीं करी, अब तक कोई परेशानी नहीं आई। सर जिस दिन टूट जाएगी आपकी फ़ैन बेल्ट उस दिन आप सिर पकड़ के बैठ जाओगे, मैं बता रहा हूँ सड़क पे, क्योंकि छोटी सी चीज़, मुश्किल से सौ डेढ़ सौ रुपये की चीज़ आपका इतना बड़ा नुकसान कर देगी आपने कभी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं होगा। तो ये कुछ चीज़ें होती हैं जिनको ध्यान में रखना चाहिए। जो ये मेरा कहने का मतलब ये है सर, हो सकता है मैं भी गलत जानकारी दे रहा हूँ, आप वेरीफाई कीजिए। मैं सीधा स्ट्रेट वे बोल रहा हूँ, अगर आपको लगता है कि यार ये गलत जानकारी दे रहा है, आप वेरीफाई कीजिए। आप एक जगह जाइए, दूसरी जगह जाइए, तीसरी जगह जाइए, आप उसको वेरीफाई करके ही अपने जीवन में अपनाइए। कभी भी किसी एक आदमी पे, चाहे वो मैं ही क्यों ना हूँ, आप रिलाय नहीं कर सकते, ठीक है। आपको करना भी नहीं चाहिए। हमेशा सुनो सबकी, करो अपनी। तो बात कर रहे हैं हम कूलेंट के बारे में। कूलेंट को पानी के साथ मिक्स करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ये मैं आपको बता देता हूँ अभी। तो सर सबसे पहले तो आपको ये जानना चाहिए कूलेंट के अंदर होता क्या है। इस प्योर जो कंसंट्रेटेड कूलेंट रहता है वो रहता है इथाइलिन ग्लाइकोल। ऑलरेडी मैं कूलेंट पे एक वीडियो बना भी चुका था, मैं आपको उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसमें आपके थोड़े बहुत डाउट और क्लियर हो जाएंगे। तो इसमें इथाइलिन ग्लाइकोल रहता है और इसकी प्रॉपर्टी ये रहती है, ये जीरो से लेके माइनस फाइव डिग्री तक इसका फ्रीजिंग पॉइंट रहता है। मतलब जीरो से माइनस पाँच तक जैसे ही आएगा ये फ्रीज हो जाएगा, मतलब जम जाएगा। तो कहने का मतलब ये है, अगर आपकी गाड़ी लद्दाख में जा रही है, लेह वगैरह घूम रहे हैं आप, हिमाचल के ठंडे इलाकों में घूम रहे हैं, वहाँ जैसे ही जीरो से नीचे टेम्परेचर आएगा आपकी गाड़ी खड़ी होगी, उस टाइम पे ये फ्रीज कर जाएगा और आपका रेडिएटर चौक रहेगा, आपका जो हेड ब्लॉक जहाँ पे भी आपका कूलेंट घूम रहा है पॉकेट्स में, छोटी छोटी पॉकेट्स में, तो वहाँ पे जाके जाम हो जाएगा और आपकी गाड़ी जो है उसमें क्या हो जाएगा, नुकसान। कैसे? पूरा आपका जो वाटर पंप है वो जम गया, रेडिएटर जम गया, हर चीज़ जम गई, आपकी गाड़ी ओवर हीट मार जाएगी, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अब आपके मन में डाउट ये आ रहा होगा, मैं तो गाड़ी ले लद्दाख लेके जाऊंगा नहीं, जीरो से माइनस पाँच तक तो मेरी गाड़ी कभी जाएगी नहीं, मैं तो गाड़ी चलाऊंगा अपनी जाके एमपी में या फिर बैंगलोर में या फिर केरला में, जहाँ पे तो टेम्परेचर जाता ही नहीं है कभी भी जीरो से नीचे। तो सर मैं एक बात और बता दूं, इसकी जो प्रॉपर्टी रहती है, अगर ये कंसनट्रेटेड इसको यूज़ किया जाता है, तब इसकी हीट ट्रांसफ़र की जो प्रॉपर्टी है वो बहुत रिड्यूस हो जाती है। अप टू 35 परसेंट इसकी हीट ट्रांसफ़र की प्रॉपर्टी रिड्यूस हो जाती है इसको प्योर यूज़ करने पे। अब हीट ट्रांसफ़र क्या चीज़ है? आपकी गाड़ी में सबसे बड़ा मिथ जो आप लोगों को ये है, वो कि इंजन जो हमारी गाड़ी का है, कूलेंट उसको ठंडा रखता है। ठंडा बिल्कुल नहीं रखता है सर। आपकी गाड़ी के जो इंजन का एम्बियंट टेम्परेचर है, जिस टेम्परेचर पे उसको वर्क करना चाहिए, उसको मेंटेन करके रखता है आपका कूलेंट। मतलब एक सर्टेन टेम्परेचर पे उसको चला के रखता है। अगर आपकी गाड़ी ठंडी ही रहेगी हमेशा, उसमें भी नुकसान है, और अगर गर्म हो जाएगी, ओवरहीट हो जाएगी, तो उसमें भी नुकसान है। तो ये एक एम्बियंट टेम्परेचर को मेंटेन करके रखने की कोशिश करता है, और आपके इंजन में जो हीट प्रोड्यूस होती है उसको ट्रांसफ़र करता है एटमॉस्फेयर में। कैसे ट्रांसफ़र करता है? आपका वाटर पंप घूमेगा पॉकेट से होके, उसके बाद में जो इंजन में जो हेड में पॉकेट्स बन रखी हैं छोटी छोटी, वहाँ से होके घूमेगा, सर्कुलेट करेगा, वहाँ से सारी हीट इकट्ठी करेगा और लेके जाएगा रेडिएटर में। रेडिएटर के पीछे में कूलिंग फ़ैन लग रखा है, कूलिंग फ़ैन घूमेगा और उसको रेडिएटर में जो भी कूलेंट है उसको ठंडा करना शुरू कर देगा। ठंडा होने के बाद में फिर से सर्कुलेशन शुरू हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है, हीट ट्रांसफ़र आपकी गाड़ी में बहुत ज़रूरी है, और अगर आप इसको प्योर यूज़ करते हो तो हीट ट्रांसफ़र नहीं हो पाएगी, 35 परसेंट उसकी कैपेसिटी रिड्यूस हो जाएगी। अब होगा क्या उससे, जब भी आप गाड़ी आइडलिंग पर रखोगे, मतलब खड़ी गाड़ी स्टार्ट करोगे काफ़ी देर तक, या फिर आप सिटी ट्रैफिक में चलाते हो, मतलब शहर में अगर आप गाड़ी चलाते हो, तो आप देखेंगे कि सिटी में आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा ओवरहीट हो जाएगी, सिर्फ इसको प्योर यूज़ करने के कारण ही। ठीक है, क्योंकि आपकी हीट जो है वो ट्रांसफ़र ही नहीं हो पाएगी, आपका रेडिएटर चौक हो जाएगा, मतलब ब्लॉक हो जाएगा, रेडिएटर आपका ख़राब, वो बदलवाना पड़ेगा, वाटर पंप आपका चौक हो जाएगा, वो बदलवाना पड़ेगा। और इससे वर्स्ट अगर जाते हैं हम, तो आपके हेड में क्रैक्स भी आ सकते हैं, क्योंकि हीट वहाँ पे पैदा होगी और हीट पैदा होने के बाद में जो मेटल है वो एक्सपेंड करता है। एक्सपेंड करने के बाद में तो आपको पता ही है पूरा कांड हो जाएगा वहाँ पे, मतलब गाड़ी आपकी सत्यानाश हो जाएगी सिर्फ एक छोटी सी गलती के कारण। तो ये छोटी छोटी गलतियां होती हैं। तो ये दो चीज़ें होगी। तीसरी चीज़ इसकी और प्रॉपर्टी बता देता हूँ, इसके अंदर में सिलिकेट्स रहते हैं, नाइट्रेट्स रहते हैं, फॉस्फेट्स रहते हैं। वो क्या काम करते हैं, आपकी गाड़ी में जो कोरोजन है, कोरोजन को ख़त्म करने का काम करते हैं, वो कोरोजन नहीं लगने देते, ठीक है, कूलिंग सिस्टम में। तो अगर इसको प्योर यूज़ करोगे तो सिलिकेट, फॉस्फेट्स और नाइट्रेट्स जो होते हैं वो नीचे बैठ जाएंगे एक जगह में, मतलब सेटल डाउन हो जाएंगे, वो घूमेंगे नहीं सही तरह से। तो सेटल डाउन हो जाएंगे तो उसकी प्रॉपर्टी खत्म हो गई, एंटी कोरोसिव जो इसकी प्रॉपर्टी थी, तो कोरोजन भी आपकी गाड़ी में लग जाएगी, फिर वही कांड होगा, रेडिएटर चोक हो जाएगा, वाटर पंप खराब हो जाएगा। मतलब कहने का ये है, छोटी सी गलती, हालांकि आपने खर्चा ज़्यादा किया, तीन डब्बे यूज़ किया आपने इसके, डेढ़ सौ डेढ़ सौ रुपये का एक आया होगा, ठीक है, चार सौ पाँच सौ रुपये लगाया आपने, जहाँ पे आपका डेढ़ सौ दो सौ रुपया यूज़ होना था। खर्चा ज़्यादा पर उसके साथ में नुकसान और ज़्यादा।
तो सर मिथ्स पे नहीं जाना है। जो यूट्यूबर जो हैं वो बड़े बड़े जो महारथी हैं, जो आपको, जो बड़े बड़े ज्ञानी हैं, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहता हूँ। धीरे धीरे उनके बारे में पूरा बताऊँगा आपको मैं। साथ में लिंक भी शेयर किया करूँगा कि लिंक तो खैर शेयर नहीं कर सकते यार, <laughs> दिक्कत हो जाएगी, जल जाएँगे बहुत लोग मतलब उनके बहुत बुरा हाल हो जाएगा। तो आपको एक इंडिकेशन दे दिया करूँगा कि इस बंदे ने जो है, और छोटे मोटे यूट्यूबर्स नहीं है सर वो, ढाई ढाई तीन तीन लाख सब्सक्राइबर हैं उन लोगों के, वो गलत जानकारी दे रहे हैं आपको, बहुत गलत, जिससे आपकी गाड़ी में बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। अब भी आप नीचे कमेंट बॉक्स में थोड़ी देर बाद देख लेना, कोई ना कोई कमेंट करने आ जाएगा। अगर शर्म होगी किसी को तो नहीं करेगा, अगर बेशरम आदमी होगा तो वो पक्का कमेंट करने नीचे आ जाएगा कि मैंने तो गाड़ी में अपना प्योर कूलेंट डाला, मेरे को कोई नुकसान नहीं हुआ। साहब, जिस दिन आपकी गाड़ी में, मेरा यह बात याद रखना, जिस दिन आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम आएगी किसी की गलत सलाह की वजह से, वो आदमी चाहे मैं ही क्यों ना हूँ, आपको कभी भी आपकी गाड़ी के पैसे ठीक करवाने के नहीं देने वाला है। तो मेरा कहने का मतलब सीधा यही है, प्योर अपना कूलेंट गाड़ी में यूज़ मत करना। जो रिकमेंडेशन है मैन्युफैक्चरर्स की, अगर यहाँ पे लिखा है मैं mix up to three times in soft clean water, तो इसको थ्री टाइम्स मिक्स कीजिए, उसके बाद में ही डालिए, ठीक है। तो जो भी मैन्युफैक्चरर की रिकमेंडेशन हैं उसके अकॉर्डिंग चलना है आपको। मेरी सलाह या किसी और की सलाह पे बिल्कुल मत जाइए, उसको वेरीफाई करिए। पर वेरीफाई करना है आपको रिलायबल सोर्सेज से। अब रिलायबल सोर्सेज क्या होते हैं वो आपको ढूंढना पड़ेगा। मेरे से ज़्यादा अगर रिलायबल आपको कहीं मिलता है तो अच्छी बात है सर, मेरे साथ भी शेयर कीजिएगा। तो ये छोटी सी जानकारी थी पर बहुत ज़रूरी जानकारी थी और बहुत ज़्यादा आपके पैसे सेव कर सकती है। आशा करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियोस को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।